दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. अभी अभी एनसीबी की टीम ने sameer wankhede के केस में एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है और sameer wankhede के केस को लेकर एक बड़ी अपडेट दी जा रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि sameer wankhede के ऊपर कई बड़े एलिगेशंस जो है वो prabhakar sail के द्वारा लगाए गए थे। prabhakar sail ने एक एफिडेविट दाखिल करके कई आरोप जो है sameer wankhede के ऊपर लगाया था, जिसके बाद एनसीबी की टीम ने भी sameer wankhede के खिलाफ में कार्रवाई की और उनके द्वारा जो है विजिलेंस इंक्वायरी की आदेश दे दिया गया। और अभी जो है एनसीबी की टीम sameer wankhede के खिलाफ में छानबीन कर रही है और अभी अभी जो अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि sameer wankhede के केस में छानबीन कर रही एनसीबी की टीम ने स-, prabhakar sail को समन किया है, उसको जो है पूछताछ के लिए बुलाया था। मॉर्निंग में ही समन भेज दिया गया था prabhakar sail को और इस टाइम तक पहुंचने के लिए बोला गया था। साथ में ही आपको बता दूं कि मो-, दिल्ली एनसीबी की जो टीम है वो भी दिल्ली से रवाना हो चुकी थी उसी टाइम। और अभी जो अपडेट आ रही है अभी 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 की, उसमें ये बताया जा रहा है कि एनसीबी की टीम दिल्ली से मुंबई पहुंच चुकी है और अभी कुछ देर में ये जो prabhakar sail है उससे एनसीबी की टीम पूछताछ करेगी और पता लगाने की कोशिश करेगी कि आखिरकार sameer wankhede के ऊपर जो एलिगेशंस लगाए गए हैं prabhakar sail के द्वारा उसमें कितना परसेंट सच्चाई है। अब देखते हैं आने वाले टाइम पे ही कंफर्म किया जाएगा एनसीबी की टीम के द्वारा कि इसमें जितने भी एलिगेशन लगाए गए हैं उसमें कुछ भी सच्चाई है भी या नहीं है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।